Welcome to Deepmala entertainment. Well friends, Rashmi Desai ने एक बार फिर वही किया जिसके लिए वो बहुत ज़्यादा मशहूर है। आपको क्या लगता है, नाम कमाने के लिए, ट्रॉफी कमाने के लिए? नहीं नहीं, घर तोड़वाने के लिए। जी हाँ, इस बार किसके घर को तोड़ने की और तोड़वाने की कोशिश लगातार चल रही है और Rashmi Desai कर रही हैं, आपको बताएंगे। जी हाँ, सीजन 13 बहुत ही मशहूर रहा है नाम कमाने के लिए और सिडनाज़ के नाम से जाने जाने के लिए। जी हाँ, सीजन 13 की पहचान रहे हैं सिद्धार्थ और शहनाज़ यानी कि सिडनाज़। लेकिन इन मैडम ने तो उस पहचान को भी मिटाने की कोशिश की। हालांकि कहते हैं ना कि मिटाने वाले खुद मिट जाया करते हैं, लेकिन इस तरह की चीजें जो है मिटती नहीं हैं। तो सिडनाज़ तो नहीं मिटा, लेकिन हाँ मैडम का नाम जरूर डगमगाया नहीं, मिटने की कगार पे है। जी हाँ, क्योंकि अगर आप सोचते हैं कि नहीं मिटा है तो चलिए, अगर आप में से किसी को भी गलतफहमी है कि आप कैसे ये कह रहे हो नहीं मिटा है, नहीं खत्म हुआ, तो बताते हैं। अ, कोई रियलिटी शो में इनको काम मिलता है? नहीं। BiggBoss में, BiggBoss में तो मांगा है इन्होंने कटोरा लेके और मिला है। जी हाँ, BiggBoss में काम नहीं मिला है, मांगा है और वैसे दिया गया है दान में, क्योंकि कलर्स की बहू कही जाती हैं ये। तो भाई इन चीज़ों पर आगे बात करेंगे। तो भाई काम नहीं मिलता है। डेली सोप की अगर बात करें तो एक जमाना था जब ये डेली सोप किया करती थी, अब नहीं। अब अगर इन्हें किसी डेली सोप में बुलाया भी जाता है तो सिर्फ एक या दो सीन के लिए, एक या दो दिन के लिए बुलाया जाता है, उसके बाद किक आउट कर दिया जाता है। तो भाई ये इनकी, अ, जो है असली हैसियत है और असली जगह है। इसके अलावा अगर बात करें, अगर किसी को लगता है कि, अ, ये जो है एक टाइम पे साउथ मूवीज में काम कर चुकी हैं, नहीं मिलेगा तो ये वहां जाकर कर लेंगी, वो भी एक जमाना था साउथ में काम करने के लिए। ऑलरेडी साउथ में बहुत अच्छी अच्छी बेहतरीन अदाकाराएं हैं, बेहतरीन एक्ट्रेस हैं, तो Rashmi Desai की तो वहां पर ज़रूरत है नहीं। तो भाई अल्टीमेटली अगर बात करें तो ये सिर्फ घर पर बैठी हुई हैं। सीजन 15 में इन्हें क्यों लाया गया ये भी क्लियर कर देते हैं, क्योंकि भाई झंडा उठाने वाले ना इन्हें दो चार मिल ही जाते हैं चमचे टाइप लोग। तो कोई झंडा उठाकर आए और अपने कोई सवाल रखे इससे पहले हम जवाब दे देते हैं। तो भाई सीजन 15 में अगर कोई कहे कि भाई क्यों बुलाया गया जब नाम ही नहीं था, पहचान ही नहीं थी, फेमस ही नहीं थे, तो हम आपको बताते हैं कि सीजन 15 में इन्हें क्यों बुलाया गया। क्योंकि आप जानते ही हैं कि सीजन 13 अपने नाम से फेमस रहा है, सीजन 13 की तो तूती बोलती है, लेकिन सीजन 13 किसके लिए फेमस रहा है, किसकी वजह से इतनी टीआरपी कमाई? सिद्धार्थ, शहनाज़ यानी कि SidNaaz। जी हाँ, इनकी वजह से सीजन 13 ने भरपूर टीआरपी कमाई। लेकिन यहाँ पर चूंकि अब अनफॉर्चुनेटली SidharthShukla है नहीं, 14 में SidharthShukla को बुलाया गया था, Shehnaaz BiggBoss के अंदर जा नहीं रही हैं, तो ऐसे में BiggBoss के मेकर्स को पता नहीं क्यों लगा कि कहते हैं ना कि गंगा का हर एक कंकर पत्थर शिव होता है। तो यहाँ थर्टीन में ऐसा बिल्कुल नहीं था। वो गंगा का हर एक कंकर पत्थर शिव होता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि थर्टीन में आने वाला हर कंटेस्टेंट धुरंधर हो। जी हाँ थर्टीन में कूड़ा भी था, कचरा भी था और पता नहीं क्या क्या था यार, बीट्स भी थी इनफैक्ट तो बहुत सारी चीजें थी, लेकिन इन लोगों को ये लगा कि थर्टीन में से जितने निकले हैं ना सब विनर है धुरंधर। इन लोगों को मतलब BiggBoss के मेकर्स को, पब्लिक को नहीं। पब्लिक को ये बात क्लियर है कि भाई विनर तो दो ही थे, किंग तो एक ही था, क्वीन तो एक ही थी, मुद्दा खत्म। विनर दो ही थे इसलिए कहा, विनर चूंकि SidharthShukla थे और वेल डिजर्व विनर थे, और SidharthShukla को चूंकि निकालने की बहुत कोशिश की गई थ्रू आउट, अरहान से फाइट हो, आसिम से फाइट हो, इस तरह के पंगे हुए। इन लोगों ने इस हद तक पंगे लिए कि सिद्धार्थ हाथ उठा दे, बाहर निकल जाए। और इनका ये सपना था कि अगर सिद्धार्थ बाहर हो जाएंगे तो विनर हम बन जाएंगे, और चूंकि थर्टीन इतना पॉपुलर हो रहा है तो उसका सेहरा भी हमारे सर बंधेगा। तो आपकी ये गलतफहमी भी आज लगे हाथ दूर कर देते। बाय चांस ऐसा हुआ नहीं, बट बाय चांस अगर ऐसा हो भी जाता कि सिद्धार्थ उस सीजन से एक परसेंट को मान लो कि हाथ उठाकर निकल भी जाते ना, तो तब भी दूसरा नंबर शहनाज का था। तुम में से किसी का तो वैसे भी नहीं था, खास करके तुम जैसे लोग जिन्हें लगता है कि हमारे तो सेवेंटी परसेंट फैंस हैं। जी हाँ, कुछ ऐसे भी गलत फहमी का गुब्बारा लेकर बैठे हैं जिन्हें लगता है मेरे तो सेवेंटी परसेंट फैंस हैं। भाई तुम्हें सत्तर लोग भी नहीं पूछते और आज की डेट में तुम घर पे बैठे हो, वो तुम्हारी स्थिति है। अब बचते हैं आसिम रियाज, जिनको ये लगता है कि वो BiggBoss के विनर होते और ये होता और वो होता और सिद्धार्थ नहीं है, वो बायस्ड विनर है, उनके फैंस को लगता है वो बायस्ड विनर है, उनको बनाया गया है, वो नहीं है और ये है वो है। तो वो भाई कुछ दिन पहले खुद BiggBoss के होस्ट यानी कि Salmankhan ने बता दिया कि भाई विनर कौन था, कौन है और कौन रहेगा, तो तुम्हारा तो कोई दूर दूर तक लेना देना नहीं है। Salmankhan ने खुद आ, कह दिया उमर रियाज को कि भाई अपने भाई की तरह हरकतें मत करो, दिखाओ कि तुम डॉक्टर हो, क्या अपने भाई की तरह हरकतें कर रहे हो। तो ये चीजें हमने तो फिर भी बहुत सिंपल वे में कहा। सलमान ने तो सीधे कहा था कि क्या है साला अपने भाई की तरह हरकतें लगा रखी है, डॉक्टर हो तो डॉक्टर बन के दिखाओ ना, उस तरह से पेश आओ ना, क्या मुंह में मुंह डालकर लड़ने की कोशिश कर रहे हो। तो Salmankhan के तो ये वर्ड्स रहे हैं। तो भाई अब आप कहेंगे कि भाई सबकी क्यों उतर रही है, सबकी इसलिए उतर रही है कि जितने लोगों को गलतफहमी है ना कि भाई मुझ में विनर क्वालिटी है, मैं विनर हो जाता, मैं हो जाती, भाई तुम में से कोई कुछ नहीं हो। समझ आई? थर्टीन में तुम अपने आप को समझो, तुम्हारी जिंदगी का जितने भी हैं, पारस, माहिरा, आसिम, डेवोलीना, तुम जितने भी हो यार, बग्गा वग्गा, शेफाली, ये वो, जरी वाला, ये वो, तुम जितने भी हो, तुम्हारे तो नाम याद रखने भी मुश्किल होते हैं। खैर तुम जितने भी हो, तो सब के सब, सब के सब तुम्हारी लाइफ का बेस्ट डिसीजन रहा है ये कि तुमने थर्टीन में आने का फैसला लिया। जी हाँ, ये तुम्हारी लाइफ का बेस्ट डिसीजन रहा है, क्योंकि फोर्टीन वालों के हाल देख लो, कुछ नहीं हुआ, फिफ्टीन वालों के हाल देख लो, कुछ नहीं हुआ। चलो और, और छोड़ो, ट्वेल्व में देखा था, सीजन ट्वेल्व में कुछ नहीं, इलेवन में देखा कुछ नहीं, टेन में देखा कुछ नहीं। सीजन थर्टीन को सबसे ज्यादा टीआरपी मिली और वो मिली शहनाज और सिद्धार्थ के कारण, यानी सिडनाज के कारण। अब जब तुम सारे उस सीजन में उनके साथ थे तो वही वही वाली बात है कि तुमने भी अपने अपनी पीठ थपथपा ली कि हाँ वही सीजन हमारे कारण हिट है, बट ऐसा कुछ भी नहीं था। बस वही वाली बात है कि सिडनाज चूंकि बेस्ट थे और उन्होंने सीजन को इतनी अच्छी टीआरपी दिलवाई कि लोग उनको देखने के लिए एक एक घंटे पहले से टेलीविजन के आगे टकटकी लगाकर बैठ जाते थे, और जो टीआरपी आई तो तुमने समझा कि अपनी है। खैर छोड़ो, ये तो वही वाली बात हुई, कुत्ते के ख्वाब में चीचड़े होते हैं या बिल्ली के होते हैं, चलो मुझे याद नहीं आ रहा, बट जो भी है आप अपने हिसाब से जो है कमेंट सेक्शन में बता देना और लगा लेना जैसे भी है। तो इनका वही वाला हिसाब है कि इनके ख्वाब में बस वही है, छीछड़े वाला हिसाब है, तो वैसी वाली चीजें हैं। और अदरवाइज अगर करने कराने की बात करें तो कुछ भी नहीं है। आधे लोग केवल सिद्धार्थ के कंधों पर चढ़कर आगे बढ़े और उसके बाद उसी से पंगा लेकर और अपना जो है हाईलाइट में आए। Rashmi Desai का भी कुछ ऐसा ही था। Rashmi Desai ने full on full on SidharthShukla के साथ पंगे लिए और कहीं ना कहीं ऐसी हरकतें की, ऐसी चीजें की। खैर यार, इनका तो अगर ना ही नाम लिया जाए ना तो बेटर है। मोमो, हाँ मोमो, राइट, तो वो वाली चीजें हैं। तो मैडम ऐसा है कि आपने तो सीजन थर्टीन में भी कुछ नहीं किया, अरहान के कंधे पर बंदूक रख के उसकी शर्ट फड़वा कर और अपने ऊपर ऐसी तैसी कैसी ऐसी की तैसी, तो जी हाँ ऐसी की तैसी करवा के और उसके बाद अरहान को बाहर निकलवा दिया और तुम रही सीजन के अंदर। और चूंकि तुम कलर्स की बहू हो तो इसलिए तुमको आखिर तक ले जाया गया, अदरवाइज तुम ऐसा कुछ नहीं करती हो सिवाय लोगों के घर तुड़वाने के, जिसके लिए तुमको आगे तक ले जाया जाए। लेकिन हाँ, तुम ये काम बहुत अच्छा करती हो। वहां पर सिडनाज के लिए किया था, शहनाज को बार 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 भड़काना, हालांकि वो लड़की इंटेलिजेंट है, वो सुनती सबकी है लेकिन करती खुद के मन की है, तो वो वाली चीज है। और यहाँ पर तुम तेजस्वी और karankundra के साथ वही गेम खेल रही हो और बाद में कहती हो तुझे डाउट है ना कि मेरे और उसके बीच में कुछ है, मेरे मन में उसके लिए कुछ है। उसने कब कहा कि तेरे मन में उसके लिए कुछ है? बट तुमको वो एंगल बनाना है तो तुमको भाई सब चाहिए एक साथ, सिद्धार्थ भी चाहिए, अरहान भी चाहिए, और तुमको उमर भी चाहिए, तुमको करण भी चाहिए, तुमको सब चाहिए। डिसाइड करो ना यार कितने, मतलब एक और हाँ मेरा ना थोड़ा सा कहावत आपको लगेगा बोल भी रहे हैं मैडम, सही भी नहीं हो रही है, हाँ थोड़ा सा कमजोर है लेकिन सही टाइम पे याद आ जाती है। सौ चूहे खाकर बिल्ली हज को चली, तो वो तो सौ चूहे खाकर भी हज को जाती है। रुको ना यार, अब हो गए ना, सौ के आसपास तो आराम से हो चुके होंगे यार। हाँ ये बात अलग है कि कुछ ऑफिशियल थे जिनके नाम दुनिया में शुमार हैं, दुनिया जानती है, जिसमें से नंदिश को तो सब जानते हैं वही उसके साथ क्या हुआ। खैर वो सब छोड़ते हैं। अभी अरहान भी बाहर बैठकर खैर अपना जो है आप बीती रोज रोज सुना रहे हैं। अभी बीते दिनों ही जो है फिर से अपनी बातें बताई है, आपको बताएंगे अगले वीडियो में कि अरहान ने क्या कुछ कहा है, इनके साथ किस तरह की जो है चीजें रही हैं वो उसने बयां किया है। लेकिन हाँ, सो चूहे खाकर तो बिल्ली भी रुक जाती है और हज को चली जाती है अपने पाप धोने, तो आप भी रुक जाओ यार, क्योंकि सॉरी आप नहीं, आप डिजर्व नहीं करते हो, तुम भी रुक जाओ यार, क्योंकि सौ से तो ज़्यादा ही हो चुके होंगे। और अभी तो तुम BiggBoss में अपना रिकॉर्ड हाई कर रही हो, क्योंकि उमर, करण और पता नहीं क्या क्या, तो वो वाली चीज़ें हैं। और सबसे बड़ी बात ये, सबसे बड़ी बात ये, ये अपने पाप कबूल करने लगी हैं। जी हाँ, तो ये तो था इनका सम्मान इस वीडियो में, इसमें इन्हें सम्मान दिया गया। इनके पापों के बारे में जो ये सिद्धार्थ को लेकर कबूल कर रही हैं उसके लिए हम आपकी अलग से बजाएंगे, आई मीन सॉरी सम्मान देंगे। तो अगले वीडियो का कीजिए इंतजार। ये तो सिर्फ वो था, लोगों को बताना था छोटा सा ट्रायल कि भाई आ, तुम्हारा इंटरेस्ट, तुम्हारी जो हॉबी है वो क्या है, लोगों का घर तोड़ना, घर खा जाना, ये तुम्हारी हॉबी है। आगे जो तुमने सिद्धार्थ का के साथ किया उसका हिसाब भी लेंगे। और भाई अगर कहीं भी सम्मान में कमी रही हो तो कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, नेक्स्ट वीडियो में पूरा कर देंगे। और अगर सम्मान अच्छा लगा हो तो भी बता दीजिएगा, तब और अप्रिशिएट आप करेंगे तो अगले वीडियो में और ज्यादा पूरी कर देंगे। पर हाँ भाई, सिद्धार्थ के साथ जो अभी इस टाइम तुम अपने पाप उगल रही हो ना, तो उसका हिसाब तो बिल्कुल लिया जाएगा। आते हैं नेक्स्ट वीडियो में, मिलते हैं, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कीजिए। Till then bye bye, love you all.